हेलो दोस्तों, welcome to PW OnlyIAS। दोस्तों, इकोनॉमी की हम अपनी जो चर्चा है उसको आगे कंटिन्यू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है lecture number 14, right? Lecture number 14 with regards to irrigation in India. देखो, पिछले तीन चार चैप्टर्स हमने पढ़े, सारे चैप्टर आप नोटिस कर रहे होंगे, चाहे फूड सिक्योरिटी वाला पढ़ा या उससे पहले जो हमने पढ़े, सारे चैप्टर एक दूसरे के साथ ना लिंक्ड है। एक्चुअल रीज़न पता क्या है? आप लोगों ने जब चैप्टर 10 मेरे साथ डिस्कस किया था तब हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था agriculture के बारे में। और एक्चुअल में ना, चाहे आप चैप्टर 11, 12, 13 या इवन 14 देख लो, ये सारे agriculture के साथ लिंक्ड मुद्दे ही हैं। तो मैं बार-बार आपको यही एम्फेसाइज करता हूँ कि कोई किसी ने अगर जाके ना, अगर लेक्चर 10 लेट से नहीं देखा हुआ तो आप प्लीज़ उसको देख लेना, क्योंकि बेस हमारा वो था चैप्टर 10, फिर 11, 12, 13, 14 ना उसके बेस के ऊपर जो हमने इमारत खड़ी करनी है वो चीज़ें हैं। जैसे अब irrigation in India की बात कर रहे हैं, तो अगर आपको ये नहीं पता होगा कि agriculture की क्या समस्याएं हैं या फिर agriculture के अंदर क्या-क्या नई-नई चीज़ें हम करने की कोशिश कर रहे हैं, ग्रीन रेवोल्यूशन क्या होता है, ये सब हम पढ़ के आ रखे हैं। अगर ये सब पढ़ा हुआ है तो डेफिनेटली irrigation in India समझना काफ़ी आसान होगा। Getting it? तो स्टार्ट करते हैं आज के डिस्कशन भी। यहाँ से भी ना जो क्वेश्चंस मेजरली आते हैं वो आप ऐसा मान के चलो कि मेंस के अंदर पूछे जाते हैं। Agriculture जब टॉपिक जब स्टार्ट हुआ था, मैंने आपको बताया था कि हर साल 50 नंबर का एक पेपर जो आता है ना, वो agriculture से आता ही आता है। <clears throat> कभी एक क्वेश्चन उसमें से irrigation पे आ गया, कभी राइस फीड सिस्टम पे आ गया, कभी कोई ई टेक्नोलॉजी के ऊपर, जैसे इस बार 2023 में क्वेश्चन आया था। तो इस तरह से क्वेश्चंस आते रहते हैं। प्रीलिम्स के अंदर भी एक आधा क्वेश्चन कई बार आ जाता है, बट मेजरली यहाँ पर मेंस की हमारी यहाँ पे तैयारी हो रही है agriculture टॉपिक की, क्योंकि स्पेसिफिकली agriculture मेंस के लिए बहुत बहुत रेलेवेंट है। प्रीलिम्स के अंदर ज्योग्राफी के साथ कई बार लिंकेज बना के क्वेश्चंस आते हैं, डायरेक्टली इकोनॉमी से भी आते हैं, पर लिंकेज भी बनाई जाती है ज्योग्राफी के साथ। चलो ये बेसिक अगर समझ आ गए हैं तो स्टार्ट करते हैं फिर आज का सेशन। देखो, पहली बात तो irrigation समझो, irrigation आखिर होता क्या है। देखो, आप ना आर्टिफिशियल तरह से कहीं ना कहीं अपनी जो क्रॉप्स वगैरह है वहां तक पानी पहुंचाने की कोशिश करते हो। अब पानी जो है वो अपने आप में कहाँ पर आता है वो आपको ध्यान रखना है कि एक स्टेट सब्जेक्ट है। I am sure आपने पॉलिटी की क्लासेस आपकी अच्छी चल रही होंगी, वहां पर आप पढ़ते हो ना कि ये यूनियन लिस्ट है, ये स्टेट लिस्ट है, ये कंकरेंट लिस्ट है, गेटिंग it. तो उस तरह से अगर आप वाटर सर्च करोगे तो आपको वो स्टेट सब्जेक्ट के अंदर देखने को मिल जाएगा। पहली बात तो आपको ये पता होनी चाहिए। दूसरी बात, irrigation आखिर इतनी इंपॉर्टेंट है क्यों? दरअसल में ना मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स की बात कर लो, ठीक है ना, जो मोस्टली आपकी मिनिस्ट्री है, ministry of statistics and programme implementation, साथ साथ जो इंडिया ईयर बुक आती है उसका अगर आप डेटा देखोगे ना तो उन्होंने बताया है कि लगभग 60% जो एरिया है अंडर कल्टीवेशन वो क्या है, वो रेन फेड है।
गेटिंग इट? तो अभी भी हमारे देश के अंदर, मतलब आज़ादी हुए 75 साल से भी ज़्यादा हो गए हैं, पर अभी भी हम बारिश के ऊपर ही निर्भर हैं। तो कहीं ना कहीं अभी बहुत स्कोप बचा हुआ है कि हम अपने irrigation सिस्टम को एक्सपेंड करें। बाकी अगर आप नोटिस करोगे, देखो कोई भी चीज़ आप देखो, जैसे फॉर एग्जांपल हमने पिछले चैप्टर्स के अंदर हम ग्रीन रेवोल्यूशन पढ़ के आए हैं, राइट। ग्रीन रेवोल्यूशन के अंदर हमने क्या डिस्कशन किया था, हमने हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स जो होती हैं, एच वाई वी सीड्स जो होते हैं, उनके बारे में डिस्कशन किया था। अब मैंने आपको ये बताया था कि अगर आपको एच वाई सी सीड्स से कहीं ना कहीं प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है, उसके साथ साथ उनके लिए चाहिए अच्छा पानी, अच्छा irrigation होना ही होना चाहिए, प्रॉपर फर्टिलाइजर, प्रॉपर टेक्नोलॉजी भी हमें साथ में देनी पड़ती है। तो अगर इसको सक्सीड बनाना था, इसको एक सक्सेस बनाना था, तो डेफिनेटली उसके लिए आपका irrigation इंपॉर्टेंट है ही है। ठीक है सर, ये बात तो थोड़ा समझ आई, पर एक्चुअल में ना आप जब मेंस का अपना आंसर लिखोगे, वहाँ पर थोड़ा डेटा वगैरह दोगे ना, तो डेफिनेटली एग्जामिनर आपको समझ पाएगा कि हाँ इस पर्सन को एक्चुअल में ना मुद्दा पता है। तो मैं हमेशा आपको बोलता हूँ मेंस के अंदर लिखने टाइम ना, स्पेशली इकोनॉमी के आंसर्स के अंदर, you need to write some proper data. हवा में बातें करोगे कि इंडिया में पानी की कमी है, इंडिया में ये कमी है, ये वो कमी है, तो एग्जामिनर ना आपको फिर एवरेज या बिलो एवरेज मार्क्स ही देगा। तो ज़रूरत क्या है कि प्रॉपर अपडेटेड डेटा आपके पास होना चाहिए किसी भी चीज़ को जस्टिफाई करने के लिए। तो इंडिया की अगर हम बात करेंगे ना, तो आप नोटिस करोगे कि इंडिया के पास केवल 4% फ्रेश वाटर रिसोर्सेज हैं, but on the other hand हमारे यहाँ पर 17% के करीब करीब वर्ल्ड की पॉपुलेशन है। तो आप खुद बताओ, दिक्कत आएगी? नहीं, नहीं आएगी। 4% फ्रेश वाटर रिसोर्सेज हमारे पास है दुनिया के और पॉपुलेशन हमारी 17%। इसके अंदर भी ना, फ्रेश वाटर रिसोर्सेज के अंदर भी जो 80% पानी है कहीं ना कहीं वो agriculture के अंदर ही यूज़ हो रहा है, तो ये भी एक बड़ा कंसर्न हो जाता है। इनफैक्ट ना, जैसे आप लोग नोटिस करते होंगे, आप चावल के बारे में जानते हैं, राइस के बारे में, आप जानते हैं शुगर केन के बारे में, इनको ग्रो करने के लिए ना बहुत बहुत ज़्यादा पानी चाहिए, राइट। कोशिश करना कभी चावल को ग्रो करने की बिना पानी के, बड़ी दिक्कत आती है। शुगर केन के लिए बहुत ज़्यादा पानी चाहिए। तो अपने आप में ना ये बहुत वाटर इंटेंसिव क्रॉप है। क्या मैंने बोला? वाटर इंटेंसिव, पानी की बहुत ज़्यादा इनको ज़रूरत होती है ग्रो करने के लिए। कई बार वाटर इंटेंसिव को ना वाटर गजलिंग क्रॉप्स भी इनको बोल दिया जाता है। I repeat, water guzzling, G U double Z L I N G, guzzling crops. पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा चाहिए इनको, चाहिए पानी की मात्रा, इनको ग्रो करना भी ज़रूरी है, पर पानी इंडिया में है नहीं, जैसा हमने डेटा से देखा। तो कहीं ना कहीं दिक्कतें यहीं से इमर्ज होनी स्टार्ट हुई या नहीं हुई। पंजाब के मैंने पिछली बार भी एग्जाम्पल दिया था, पंजाब में उतना पानी नहीं है कि मतलब हम अच्छे से चावल ग्रो कर पाएँ, पर आज के टाइम क्या है, पंजाब चावल का दूसरा सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है। कैसे हो पाया है? ये हो पाया कि हमने नीचे से जो पानी है ना, कहीं ना कहीं उसको एक्सट्रैक्ट किया, उससे फिर और दिक्कतें आती हैं, जो आपका ग्राउंड वाटर है वो प्रॉपर नहीं रह पाता, उसका जो लेवल है वो चेंज हो जाता है। तो ये सारे कंसर्न्स आप नोटिस कर पा रहे हो कि कहाँ से इमर्ज कर पा रहे हैं। उसी तरह से एक और भी रिपोर्ट है यूएन की, एसडीजी अगर आप देखोगे, ठीक है ना, जो हमने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को हमें 2030 तक अचीव करना है, वहाँ पर गोल नंबर आप सिक्स देखोगे तो गोल नंबर सिक्स आपका यही है, क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन की यहाँ पे बात करी गई है। तो 2030 तक हमें इस पर्टिकुलर गोल को अचीव करना है। 2019 तक ना हम इस गोल का केवल लगभग 56% ही अचीव कर पाए हैं, तो यानी कि काम करना अभी बहुत इस डायरेक्शन में बचा हुआ है। तो ये तो एक बेसिक आइडिया लगा कि आखिर irrigation है क्या, क्या इसकी ज़रूरत है, क्यों इंपॉर्टेंट है इसका चीज़ें, ये सारी बातें। पर एक्चुअल में अगर आप नोटिस करोगे ना तो irrigation कोई आज का कॉन्सेप्ट नहीं है, ये हिस्टोरिकल कॉन्सेप्ट है। फॉर एग्जाम्पल देखो, आप लोगों की आई थिंक एंशिएंट हिस्ट्री तो चली रही है, ठीक है ना, आप लोगों ने उसके अंदर हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा है, राइट? पढ़ते हो आप ये सारी चीज़ें, हड़प्पन सिविलाइजेशन। आप देखते हो कि हड़प्पन सिविलाइजेशन की जब हम बात करते हैं, बहुत सारी उसमें ना मॉडर्न चीज़ें भी देखने को मिलती हैं कि you know कि किस तरह का उनका रहने का सिस्टम कैसे था, ड्रेनेज सिस्टम कितना बढ़िया था, गेटिंग इट। तो ये सारी चीज़ें कि कैसे वो रहते थे, जो आर्टिफैक्ट्स हो गया, उनके बीड मेकिंग हो गया, ट्रेड कितना बढ़िया तरीके से करते थे, सील्स आप पढ़ते हो, ये सारी चीज़ें I am sure आपने पढ़ रखी हैं। बट साथ ही साथ आप जानते होंगे ना कि हड़प्पन सिस्टम का जो कहीं ना कहीं ये जो irrigation का सिस्टम था ना, ये भी अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव था। काफ़ी सारे आपको अच्छे टैंक्स हो गया, आपको वेल्स हो गया, वो सारी चीज़ें भी आपको देखने को मिलती रहती हैं। ये तो सर हड़प्पन सिविलाइजेशन की बात हुई, पर उसके बाद भी आपको ना कुछ कुछ जगह के ऊपर इनका मेंशन देखने को मिलता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप लोग ना अपने ककतिया सिस्टम के बारे में पढ़ते होंगे, ककतिया किंगडम जो है उनका भी अच्छा खासा irrigation सिस्टम था। आप लोग चोला एम्पायर के बारे में पढ़ते हो ना, the great Chola empire, right? भूल गए या नहीं भूले? राजेंद्र चोला जी, राजा राजा चोला, ठीक है ना, तो उनके बहुत बड़े बड़े टेम्पल्स हमें देखने को मिलते हैं। पर irrigation सिस्टम के अंदर भी इनके पास प्रॉपर एक वेल डेवलप्ड irrigation सिस्टम था। वाटर की इंपॉर्टेंस ये समझते थे कि पानी की कितनी इंपॉर्टेंट है, पानी नहीं होगा तो कहीं ना कहीं लोगों को खाना नहीं मिल पाएगा, पानी से ही आप, आपका जीवन चल रहा है। ऊपर से आप नोटिस करो, जब हम बात करते हैं हिस्ट्री की, तो चाहे आप हड़प्पन सिविलाइजेशन की बात कर लो, ये इंडस नदी के साथ हमें देखने को मिलती है उनके बैंक्स के ऊपर। उसी तरह से आपको इजिप्शियन सिविलाइजेशन की बात कर लो, वो नाइल रिवर जो है उसके बैंक्स पे आपको देखने को मिलती है। उसी तरह से आपका you know ये जो मेसोपोटामियम हो गया, टिग्रिस यूफ्रेट्स हो गया, जो चाइनीज सिविलाइजेशन है वो भी एक रिवर के अराउंड देखने को मिलती है। तो पानी की अपने आप में हमेशा इंपॉर्टेंस रही ही रही है। तो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से भी देखो, जहाँ पर भी आपको agriculture करना है, जहाँ पर भी लोगों को सस्टेन करना है, पानी इंपॉर्टेंट रहेगा ही रहेगा। irrigation चाहिए ही चाहिए आपको agriculture को कहीं ना कहीं आगे लेकर आने के लिए। Throughout the year availability बारिश की होना बहुत मुश्किल रहता है काफ़ी सारे एरियाज के अंदर, तो वहाँ पर irrigation इंपॉर्टेंट रहेगा ही रहेगा। चलो वो सब छोड़ो, आप लोगों ने मुझे नहीं पता आप में से कितने लोगों ने मेडिवल हिस्ट्री पढ़ी है, उसके अंदर भी आप जब तुगलक्स की बात करते हो, ठीक है ना, आप पढ़ते हो ये सारी चीज़ें, जो हमारा सल्तनत, दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ते हो आप लोग, उसके अंदर आप पढ़ते हो स्लेव डायनेस्टी के बारे में, आप खिलजी डायनेस्टी के बारे में पढ़ते हो, एक तुगलक डायनेस्टी भी पढ़ते हो, है कि नहीं? तो तुगलक डायनेस्टी के अंदर भी आप जानते हो कि जो फिरोज शाह तुगलक थे, उनके द्वारा भी यू नो पानी को हो गया, irrigation सिस्टम हो गया, agriculture हो गया, इसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम किया गया। जो कैनाल irrigation सिस्टम हमें देखने को मिलता है उसके अंदर फिरोज शाह तुगलक का बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है। इवन इसके बाद भी जब यू नो मुगल्स आ जाते हैं, उस टाइम बीच में जब शेरशाह सूरी का टाइम आता है, उन्होंने भी इस सिस्टम को आगे कंटिन्यू किया, उन्होंने भी नई नई चीज़ें करी इसके रिगार्डिंग। तो are you able to imagine कि irrigation कोई आज का कॉन्सेप्ट नहीं है, ये सदियों से चला आ रहा है। हड़प्पन सिविलाइजेशन से कुछ ना कुछ यहाँ पे हमें देखता हुआ देखने को मिल जाता है बेसिकली। तो do you get the point कि इसकी इंपॉर्टेंस काफ़ी रही होगी हिस्ट्री के अंदर। इसके बाद भी ऐसा नहीं है कि तुगलक खत्म हो गए, नहीं, उसके बाद भी कुछ ना कुछ irrigation के अंदर चलता ही रहा है कुछ ना, मोर और लेस, गेटिंग इट। तो ये थोड़ा हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव हमें यहाँ पे पता होना चाहिए। एक चीज़ हमें और पढ़नी है, ये कौन है बताइए? ये है आपके सर एम विश्वेश्वरैया जी। दरअसल में आप में से ना मुझे लगता है काफ़ी सारे लोग जो इस वीडियो को देख रहे होंगे ना, काफ़ी सारे लोग आप में से ना इंजीनियर्स होंगे, हैं या नहीं है? है ना? तो मुझे ये बताओ स्पेशली इंजीनियर्स कि आपका जो इंजीनियर डे होता है वो कब होता है? कमेंट बताना, ठीक है ना, देखते हैं कितने लोगों को पता है। दरअसल में आपका जो इंजीनियर डे होता है ना वो होता है पंद्रह सितंबर को हर साल, ठीक है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर पंद्रह सितंबर को ऐसा क्या होता है, ना ये पंडित नेहरू जी का जन्मदिन है ना किसी और का जन्मदिन है, ठीक है ना, जैसे हम बाकी चीज़ें मनाते हैं। यहाँ पर क्या है ना, जो पंद्रह सितंबर ना दरअसल में सर एम विश्वेश्वरैया जी का जन्मदिन होता है। जो इंजीनियर्स डे है इन्हीं के बर्थडे के ऊपर यहाँ पे हम सेलिब्रेट करते हैं। तो इतने इंपॉर्टेंट यू नो इतने बड़े ये इंजीनियर रह चुके हैं। तो सर आप हमें यहाँ क्यों पढ़ा रहे हो? देखो irrigation सिस्टम के अंदर ना इनका कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहा है। इतना इंपॉर्टेंट है कि UPSC ने ना इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन भी पूछा चुका है, ठीक है ना। आपको एक ना Krishna Raja Sagar dam, current affairs के अंदर भी मैंने आपके साथ ये डैम्स वगैरह में डिस्कस करता रहता हूँ प्रीलिम बूस्टर के अंदर भी, तो वहां पर भी मैंने आपको बताया था कृष्णा राजा सागर डैम के बारे में सुना होगा आपने, ठीक है ना। तो कृष्णा राजा सागर डैम की कंस्ट्रक्शन के अंदर इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है, ठीक है। एंड इवन अगर आप नोटिस करोगे जो आपके फ्लड गेट्स होते हैं, ठीक है, आपके जो ऑटोमेटिक स्लुइस गेट्स होते हैं, तो यानी कि मेरे कहने का पॉइंट ये है कि irrigation सिस्टम को बेहतर बनाने के लिए काफ़ी सारी टेक्नोलॉजी इन्होंने बात करी, जो फ्लड गेट का सिस्टम होता है, ठीक है ना, डैम्स के रिगार्डिंग हो गया, क्योंकि डैम्स एक इंपॉर्टेंट तरीका बनते हैं कहीं ना कहीं अपने agriculture सिस्टम को या irrigation सिस्टम को एक्सपेंड करने का। तो ये अलग-अलग काम इनके द्वारा यहाँ पर करे गए हैं डिफरेंट डैम्स के कंस्ट्रक्शन के रिगार्डिंग। एंड ओवरऑल अगर आप नोटिस करोगे irrigation के साथ साथ आपकी जो वाटर इंजीनियरिंग की फील्ड होती है, इस फील्ड के अंदर इनका कंट्रीब्यूशन इमेंस रहा है। गेटिंग इट? जो आप देखते हो ना डैम्स कभी देखे हैं, वो डैम्स के अंदर जो गेट्स वगैरह मूव करते हैं, तो वहां पर उनके मूवमेंट को कैसे कहीं ना कहीं टैकल किया जा सकता है, फ्लड्स को मतलब मैनेज करने के लिए ब्लॉक irrigation सिस्टम हो गया, ये सारी चीज़ें इनके द्वारा यहाँ पे करी गई। एक और चीज़ लिख देता हूँ यहाँ पे, ब्लॉक irrigation सिस्टम। तो कल को आपसे UPSC पूछे ना कि डॉक्टर एम विश्वेश्वरैया जी का क्या कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है, तो आप इनके बारे में ये सारे पॉइंट्स वाटर इंजीनियरिंग के रिगार्डिंग डेफिनेटली आप लिख पाओगे। गेटिंग इट? तो ये कुछ थी हमारी हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव जो हमें पता होनी चाहिए। अब ना कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं यहाँ पर before we move on to कि अच्छा माइक्रो irrigation क्या है या you know surface irrigation क्या है या फ्लड irrigation क्या है, उससे पहले हमें ना कुछ यहाँ पे की टर्म्स के बारे में जान लेना चाहिए ताकि हम इस पर्टिकुलर टॉपिक को अच्छे से समझ पाएँ। पहला जो टर्म है दैट इज कल्टीवेबल लैंड। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर कल्टीवेबल लैंड इसका अर्थ क्या होता है। कई बार ना आपको न्यूज़पेपर के अंदर भी ऐसे वर्ड्स देखने को मिल जाएंगे, कल्टीवेबल लैंड हो गया। तो यहाँ पर पता क्या होता है, आपका जितना भी जितना भी एरिया आपने सो कर रखा है, जिसको बोलते हैं हम नेट सोन एरिया, उसके साथ ही साथ हो सकता है थोड़ी जो आपकी you know fallow land जिसको बोलते हैं, बेसिकली जो ज़मीन है जो जिस पे आप खेती कर सकते हो पर आपने खेती करी नहीं हुई, तो वो वाली ज़मीन को हम क्या बोल देंगे, उसको बोल देंगे हम फैलो लैंड। इसी तरह से हो सकता है कुछ और भी आप चीज़ें, ठीक है ना, कुछ आ, आप और जगह पे भी कल्टीवेशन कर पाओ पर अभी कर नहीं रहे हो, जो भी कल्टीवेबल जो भी एरियाज होते हैं तो वो सारे इसके अंदर आ जाते हैं। किसके अंदर आ जाते हैं? कल्टीवेबल लैंड के अंदर। यानी कि कहने का पॉइंट क्या हुआ, कल को कोई आपसे पूछे कि भैया ये ये कल्टीवेबल लैंड है, इसका मतलब सिंपली ये है कि वो वाली लैंड जिसको आप कल्टीवेट कर रहे हो या कर सकते हो। समझे इस बात को? अब अगर मान लो यहां पर ना कोई जमीन है पर ये जमीन अपने आप में बिल्कुल बंजर पड़ी हुई है, यहां पर खेती हो ही नहीं सकती, तो क्या वो कल्टीवेबल लैंड की कैटेगरी में आएगी? The answer is no. पर ऐसा हो सकता है कि यार ये जमीन बढ़िया है, अगर मैं यहाँ पे कल्टीवेशन करना चाहूँ तो आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, तो क्या ये कल्टीवेबल लैंड में आएगी? बिल्कुल आएगी, ये बात भी ठीक है। इसके अलावा लेट से मैंने ना इस ज़मीन के ऊपर खेती कर रखी है, तो क्या वो कल्टीवेबल लैंड में आएगी? बिल्कुल आएगी। तो कल्टीवेबल लैंड बेसिकली उस एरिया को बताता है जहां पर या तो खेती हो रही है या खेती हो सकती है। Do you get the point? तो नेट सोन एरिया वो वाला एरिया हो गया जहां पर हो रखी है, फैलो लैंड मतलब जो खाली है अभी तक, और कल्टीवेबल जिसको आप कल्टीवेट कर सकते हो, तो ये आ जाता है आपका कल्टीवेबल लैंड की कैटेगरी के अंदर। एक थोड़ा सा कंफ्यूजन कुछ बच्चों को ये भी हो सकता है, सर नेट सोन एरिया को भी अगर आप थोड़ा एक्सप्लेन कर देते तो बढ़िया रहता। बिल्कुल कर देते हैं, कोई इशू नहीं है।
ध्यान से समझना, थोड़ी टेक्निकल टर्म्स हैं, ठीक है ना, पर मैं हमेशा जैसा बोलता भी हूँ आपको कि इकोनॉमी बस थोड़ी टेक्निकल है पर टफ बिल्कुल भी नहीं है, वो आपको आज भी समझ आ ही जाएगा। समझो, जैसे मान लो ये एरिया है, ये ज़मीन का एरिया, ठीक है। अब इस एरिया के अंदर ना मैंने खेती करी, मान लो ये एक एकड़ का एरिया है, इस एरिया के अंदर मैंने खेती कर दी, तो ये क्या आ जाएगा, net sown area. Getting it? तो बेसिकली अगर आपसे कोई पूछे कि नेट सोन एरिया क्या है, तो ये टोटल एरिया ऑफ लैंड है जो कि सो किया गया है विद वेजिटेबल्स आपके, ठीक है ना, किसी भी चीज़ से, मतलब आपके ना जो आपके आ, खेती से, मतलब बेसिकली आपके क्रॉप्स हो गया, आपके वेजिटेबल हो गया, कोई भी ऐसी चीज़ से जिस एरिया को आपने सो किया है ना, क्रॉप हो गया, आपका वेजिटेबल हो गया, वो सारा एरिया क्या आ जाता है आपका नेट सोन एरिया। अच्छा ठीक है, अभी मैं आऊँगा इसके ऊपर, चिंता मत करो। अभी थोड़ा सा ना मुझे आपको फर्क बताना है नेट सोन एरिया और जो आपका ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया कह लो या ग्रॉस इरिगेटेड एरिया कह लो, मैं ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया लिख देता हूँ, ठीक है ना, उससे समझ आ जाएगा। अब आप, अब यहाँ पे कई बार बच्चों का ना कंफ्यूजन हो जाती है कि सर ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया और नेट सोन एरिया के अंदर क्या फर्क है। एग्जाम्पल वही है, मान लो एक एकड़ की ज़मीन है, ठीक है ना, मैंने इस पर खेती करी तो नेट सोन एरिया कितना हुआ, एक एकड़, ठीक है। पर मान लो एक साल के अंदर पता मैं क्या करता हूँ, पहले इसी एक एकड़ के अंदर मैंने क्या किया, मैंने वहां पे चावल की खेती करी, ठीक है, जितने भी महीने लगे लगे, उसके बाद मैंने चावल को काट किया, काट दिया, उसकी फसल को हार्वेस्टिंग मतलब कर ली, एंड उसके बाद मैंने उसी जगह के ऊपर दूसरी कोई और फसल बीज दी। समझे इस बात को? तो एक साल में मैं क्या कर रहा हूं, दो फसलों को उगा रहा हूं उसी सेम लैंड के ऊपर। तो अगर कोई ऐसा पूछे कि भैया नेट सोन एरिया कितना हुआ, तो आप बोलोगे सर एक एकड़, पर आपका ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा दो एकड़। क्यों? क्योंकि उसी एक एकड़ एरिया के ऊपर आपने क्या किया, दो बार फसलों को उगा दिया एक साल के अंदर। तो दरअसल में ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया ना डबल हो गया। तो होता पता क्या है, नेट सोन एरिया के अंदर आप बस देखते हो कि कितनी जमीन के ऊपर खेती हो रही है। समझना इस बात को, नेट सोन एरिया के अंदर आप क्या देखते हो कि कितनी जमीन के ऊपर खेती हो रही है। तो एक एकड़ के ऊपर खेती हो रही थी तो मैंने इसका आंसर बोल दिया कि भैया एक एकड़ होगा। ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया के अंदर आप देखते हो कि हाँ खेती एक एकड़ एरिया पे हो रही है पर साल में दो बार हो रही है, तो आप एक एकड़ को डबल कर दोगे, समझे? तो आंसर इस केस में क्या आएगा, ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया का दो एकड़। अगर मान लो मैं साल में तीन फसलें उगा रहा हूं, लेट्स से इसी एक एकड़ वाले एरिया के ऊपर, तब आपका ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया कितना बन जाएगा, तीन एकड़, और नेट सोन एरिया वो भैया एक एकड़ ही रहेगा। नेट सोन एरिया का सिंपल सा मतलब है कितनी जमीन के ऊपर आप खेती कर रहे हो, कितनी जमीन के ऊपर कर रहे थे, एक एकड़ के ऊपर।
ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया के अंदर जमीन तो देखते ही हो, उसको मल्टीप्लाई करते हो कि कितनी बार आपने एक साल के अंदर कोई चीज ग्रो करी है। अगर तीन बार करी आप एक साल में तीन बार एक एकड़ वाले एरिया के ऊपर ग्रो कर रहे हो तो आंसर आएगा तीन एकड़। तो ये फर्क होना चाहिए between net sown area and the gross cropped area, ठीक है ना। तो ये फर्क आई होप आपको समझ आ गया होगा इन तीनों के बीच में कि कल्टिवेबल लैंड क्या है, नेट सोन एरिया क्या है एंड साथ साथ ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया क्या है। यहाँ पर बेसिकली आपको ना मल्टीप्लाई करना पड़ेगा नंबर ऑफ टाइम्स जब भी आपने खेत को ग्रो किया, ठीक है ना, वहां पे खेती करी, बेसिकली क्रॉप को ग्रो किया। तो ये टर्म आई होप तीनों समझ आ गई होंगी, ठीक है। एक ऐसा ही एक और टर्म हमें देखने को मिलता है, दैट इज क्रॉपिंग इंटेंसिटी। ये टर्म्स ना इंपॉर्टेंट है, कोई पूछ ले सकता है UPSC में, जैसे वाटर यूज एफिशिएंसी के ऊपर क्वेश्चन UPSC ने पूछ लिया था, तो थोड़ा ध्यान से समझो इनको। क्रॉपिंग इंटेंसिटी क्या हुआ सर यहाँ पे? क्रॉपिंग इंटेंसिटी, नाम सोचो, क्रॉपिंग इंटेंसिटी, कितनी तेजी से या कितनी बार आप कहीं ना कहीं क्रॉप को ग्रो कर रहे हो, यही मतलब है। तो यहाँ पर क्रॉपिंग इंटेंसिटी कुछ नहीं होता, आप जो है ना अभी पढ़ के आए ना ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया, बिल्कुल पढ़ के आए, इसको आप क्या करो, इसको डिवाइड कर दो। डिवाइड किसके साथ करें सर? आपका जो नेट सोन एरिया होता है, ये हो गया आपकी क्रॉपिंग इंटेंसिटी। अब मान के चलो जैसे for example let's say gross crop area दो एकड़ है और नेट सोन एरिया एक एकड़ है, तो क्रॉपिंग इंटेंसिटी कितनी आई? टू बाय वन ही आई कि टू आई? क्या दिखा रहा है ये? ये दिखा रहा है एक खेत के ऊपर आप कितनी बार फसल ग्रो कर रहे हो, यानी कि दो बार, ठीक है। तो इसी चीज को क्या बोलते हैं? क्रॉपिंग इंटेंसिटी। आई होप आप इसके बारे में भी समझ गए होंगे। एक टर्म और समझनी है जो UPSC ने हमसे पूछी भी थी, दैट इज वाटर यूज एफिशिएंसी। अब समझना इस बात को, यहाँ पे ना आपको क्या दिख रहे हैं, आपको दिख रहे हैं सर तीन वर्ड्स, वाटर यूज एफिशिएंसी, और इन तीनों वर्ड्स के अंदर ना इसका मतलब छुपा हुआ है। क्या मतलब है सर इसका? देखो मान लो आपके पास कुछ पानी था, उसको क्या बोलेंगे? एक्चुअल वाटर विड्रॉल। आपने कितना पानी विड्रॉ किया एंड इसके बेसिस के ऊपर कितना पानी एक्चुअल में, आ, कितना पानी एक्चुअल में पौधे के द्वारा यूज किया गया, जिसको हम क्या बोलेंगे? इफेक्टिव वाटर यूजेज। इसी को बोलते हैं एफिशिएंसी। एग्जाम्पल से समझाता हूं। मान लो जैसे आप हो, आप बोलते हो कि सर मैं दस घंटे पढ़ रहा हूं आज, ठीक है, पर एक्चुअल में जरूरी थोड़ी है कि दस घंटे के दस घंटे आपने, भले ही आपके सामने किताब खुली थी, पर हो सकता है आपने पढ़ा हो उनमें से सिर्फ आठ ही घंटे, बाकी दो घंटे आपने के सामने किताब खुली पड़ी है पर आप पढ़ नहीं रहे हो।
तो एक्चुअली कितना किया? 10 घंटे, पर इफेक्टिवली कितना किया? 8 घंटे। समझ आया फर्क? तो यहाँ पर भी ना हो सकता है कि आपने भैया अपनी खेत को भर दिया पानी से, आपने डाल दिया खेत के अंदर 100 लीटर पानी, पर 100 का 100 लीटर पानी ज़रूरी थोड़ी है कि वो आपके पौधे को उस तक पहुंच गया, नहीं पहुंचा होगा ना, कुछ ना कुछ वेस्टेज हो गया वहां पे, आपने इतना ज़्यादा पानी डाल दिया, तो हो सकता है उस 100 में से 70 लीटर पानी ही आपके क्रॉप की ग्रोथ के लिए यूज हुआ हो, समझे? तो लगाया था 100 लीटर, आपके पौधे की ग्रोथ के लिए यूज कितना हुआ? 70 लीटर, तो एफिशिएंसी कितनी हुई? 70%। इसी को बोलते हैं आपकी वाटर यूज एफिशिएंसी। और यही UPSC ने क्वेश्चन हमसे पूछा हुआ था कि आखिर ये वाटर यूज एफिशिएंसी होता क्या है। तो एक्चुअल में अगर आप नोटिस करोगे ना तो इंडिया में बड़ी दिक्कत है। इंडिया में ना ये नंबर काफ़ी कम है, अप्रॉक्सीमेटली अगर आप नोटिस करोगे 38% के आसपास है। आप नोटिस कर पा रहे हो, ये जो नंबर जितना कम होगा ना, कहीं ना कहीं हमारे लिए उतनी ही चीज़ खराब है। समझे इस बात को? क्योंकि आप नोटिस करो कि अगर आप 100 यूनिट पानी दे रहे हो तो इफेक्टिवली जो पौधे को चाहिए, जिसके वो, जो उसके, उसकी ग्रोथ हो रही है, वो केवल 38% है। तो अपने आप में ये नंबर काफ़ी कम हो जाता है। इंडिया में ये कंसर्न हमें एड्रेस करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसी के साथ ही एक चीज़ हमें और समझनी है, वो टर्म है आपकी फर्टिगेशन। अब आप लोग सोचोगे सर फर्टिगेशन का मतलब क्या है? देखो दो वर्ड्स हैं यहाँ पे, कौन से दो वर्ड्स हैं? देखो एक वर्ड आपके आ गया आपका फर्टिलाइजर एंड दूसरा वर्ड आ गया आपका irrigation. इन दोनों को जरा कर दो ऐड, फर्टिलाइजर को और irrigation को, तो क्या बन गया? ये बन गया फर्टिगेशन। तो यहां पर कुछ नहीं हो रहा। मान लो जैसे आपके ये पौधे पड़े हुए हैं इधर, ठीक है ना, आपने इन तक पानी पहुंचाना है, मान लो इस टंकी से पानी आ रहा है, ठीक है, तो आपने पता क्या किया, आपने टंकी के अंदर ही ना फर्टिलाइजर डाल दिया। अदरवाइज होगा क्या, अगर सिंपल में मा-, मा-, बात करूं तो हो सकता है कि आपका एक बंदा हो, वो जाए हर पौधे के पास ऐसे फर्टिलाइजर फेंके, इधर फेंके, उधर फेंके, काफ़ी दिक्कत होती है। उससे क्या होता है ना कि एक्चुअल में जो फर्टिलाइजर जहाँ तक आपके प्लांट तक पहुँचना चाहिए वो नहीं पहुँच पाता। पर फर्टिगेशन के अंदर आप क्या कर रहे हो, जो फर्टिलाइजर है ना वो आपने पानी के साथ ही मिक्स कर दिया, फिर पानी कहीं ना कहीं पंप के माध्यम से इस तक जाएगा, इस तक जाएगा, इस तक जाएगा। तो इस तरह से क्या हो सकता है, आप ना पानी के साथ साथ फर्टिलाइजर की जो एफिशिएंसी होती है उसको बढ़ा सकते हो, ताकि जो फर्टिलाइजर आप डाल रहे हो वो वेस्ट ना हो, उसका जो डायरेक्ट फायदा हो वो प्लांट की ग्रोथ के अंदर हो। तो वो बोलते हैं उसको फर्टिगेशन। बेसिकली दो वर्ड्स हैं, फर्टिलाइजर और irrigation, दोनों को कंबाइन कर दिया, आंसर बन गया आपका फर्टिगेशन। वेरी इजी। ठीक है सर, ये बात भी समझ आ गया। अब यहाँ पर एक चीज लिखी है मैंने, वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स। वैसे मैंने आपको इसका मीनिंग बता ही दिया। इंटेंसिव होता है जब हम ना बहुत हाई लेवल पे किसी चीज को यूज करते हैं, और जैसा मैं आपको बता के गया हूं, इसको आप वाटर गजलिंग क्रॉप्स भी कह सकते हो। स्पेशली यहाँ पे दो एग्जांपल जो मैंने आपको बताए भी हैं वो आपके राइस और शुगर केन ही आप रखिएगा, क्योंकि इनको ग्रो करने के लिए ना इतना ज़्यादा पानी चाहिए होता है कि आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। अब आजकल ना क्या होता है कि हर किसान को लगता है यार राइस के अंदर फ़ायदा है, इसको ग्रो कर लेते हैं, पर एक्चुअल में क्या हो रहा है, वहाँ की जो इकोलॉजिकल कंडीशंस है, ठीक है ना, जो एग्रो क्लाइमेटिक जोनिंग है, उसके हिसाब से आप ग्रो नहीं कर रहे। हर जगह के ऊपर ना कोई चीज़ ग्रो करने का कोई तरीका होता है। अब अगर मैं बोलूँ कि यार ये एक्स वाई जी स्टेट है, कोई भी स्टेट की बात कर लो, अब मैं बोलता हूँ कि यार मणिपुर के अंदर ना ये फसलें अच्छी ग्रो करेंगी क्योंकि वहाँ का अपना कुछ क्लाइमेट है, वहाँ पे कितना पानी मिल रहा है, वहाँ कितना टेम्परेचर है, वहाँ कैसी सॉइल है, उस हिसाब से कहीं ना कहीं वो पर्टिकुलर एरिया किसी पर्टिकुलर क्रॉप्स के लिए अच्छा है। ऑन द अदर हो सकता है महाराष्ट्र किसी और पर्टिकुलर क्रॉप के लिए अच्छा हो। तो पता क्या हो रहा है, इस तरह से हमारे कंट्री के अंदर अलग अलग जोन्स बने हुए हैं, पर हमें नहीं, हम तो ये ग्रो करेंगे, राइस हो गया, शुगर केन हो गया, इनको ही ग्रो करेंगे, भले ही वहाँ पे पानी हो या ना हो। तो दिक्कत तो आएगी ना, आएगी, बिल्कुल आएगी, और यही दिक्कतें आ भी रही हैं। अब ये क्या मैंने इनको नाम क्या दिया, वाटर गजलिंग क्रॉप्स या वाटर इंटेंसिव। रीजन बीइंग कि इनको ग्रो करने के लिए ना बहुत ज़्यादा पानी चाहिए होता है, इसलिए इनको ये नाम दिए गए हैं। अब साथ में ना एक ना टर्म है जो इकोनॉमिक सर्वे ने यूज़ करी थी, इस टर्म को भी ना समझ जाना। ये एक्चुअल में टर्म्स मैं आपको क्यों समझा रहा हूँ, क्योंकि आप ना कई बार एग्रीकल्चर के आंसर्स लिखते हो तो एग्रीकल्चर के आंसर बहुत ही ना बोरिंग से लगते हैं कि आप लिखते हो कि हाँ इंडिया में वाटर वाटर की कमी है, ये कमी है, वो कमी है। कहीं ना कहीं कुछ थोड़ा ना एग्रीकल्चर कुछ टेक्निकल टर्म सीखोगे। ये जो सारे टर्म्स मैंने सिखाए ना आपको, फर्टिगेशन हो गया, आपको वाटर यूज एफिशिएंसी हो गया, क्रॉपिंग इंटेंसिटी हो गया, net sown area, gross cropped area, cultivable land, ये सारे वर्ड्स इसलिए सिखा रहा हूँ ताकि आप अपने मेंस के अंदर इन वर्ड्स को यूज करो। ऐसा मत सोचना कि सर पता नहीं क्यों पढ़ा रहे हैं हमें, नहीं, एग्रीकल्चर के अंदर लोगों को लगता है ज़रूर है कि यार मैंने आंसर कराया मैं कि क्वेश्चन ईजी था, कि पूछ रहे थे कि राइस वीड सिस्टम से क्या नुकसान हो रहे हैं, पर एक्चुअल में आपको मार्क्स मिलेंगे नहीं उनके जब तक आप अच्छे वर्ड्स, अपने अच्छे कीवर्ड्स एग्रीकल्चर के और अच्छा डेटा पॉइंट नहीं दोगे। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर जीएस पेपर थ्री तो ईजी आया था, पर जब मार्क्स की बारी आती है तब मार्क्स बड़े कम आते हैं जीएस थ्री के अंदर। रीज़न भी यही है कि हमें डिमांड ही नहीं हम इसको एड्रेस कर पा रहे, बहुत ही ना मतलब जनरल आंसर्स हम लिख रहे हैं, पर ऐसा नहीं करना। एग्रीकल्चर के अंदर मार्क्स स्कोर करने का यही तरीका है, you have to write very very specific points. Syllabus limited है पर ज़रूरत है अच्छे पॉइंट्स वहाँ पे लिखने की। तो जो मैं बात कर रहा था इकोनॉमिक सर्वे की, तो इकोनॉमिक सर्वे ने ना इसके लिए एक टर्म एक यूज़ करी है, that is virtual water export.
इसका मतलब क्या है सर वर्चुअल वाटर एक्सपोर्ट का? समझाते हैं। देखो मान लो एक कोई पर्सन है, ठीक है, आप जानते हो एग्जाम्पल मैं किसका लेता हूँ, लेट्स से एक पर्सन है जिसका नाम है वैभव, ठीक है। अब इन्होंने पता क्या सोचा वैभव ने, वैभव ने सोचा यार कि हम एक काम करते हैं, चावल उगाते हैं, ठीक है, चावल उगाया और चावल उगाने के लिए ना उसने क्या यूज़ किया, हज़ारों ही लीटर का क्या यूज़ कर लिया, पानी यूज़ कर लिया, ठीक है ना, हज़ारों लीटर पानी यूज़ किया, उससे चावल बना लिए इसने। अब चावल ये क्या करता है, चावल बेच देता है दूसरी कंट्रीज के ऊपर। इंडिया के ना चावल काफ़ी अच्छे खासे एक्सपोर्ट होते हैं, बल्कि अच्छे खासे क्या, इंडिया दुनिया में सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है चावल का। ये बात आप ध्यान में रखना, यूपीएससी ने 2019 में ये एमसीक्यू पूछा हुआ है। तो सबसे बड़ा एक्सपोर्टर कौन है इंडिया में, मतलब दुनिया में चावल का, वो है इंडिया। अब इंडिया ने मतलब वैभव ने लेट से चावल एक्सपोर्ट कर दिए, किसी भी दूसरी कंट्री को भेज दिए, ठीक है। अब देखने में ऐसा लग रहा है कि वैभव ने क्या दूसरी कंट्री में बाहर भेजा, वो भेजा चावल। बेसिकली एक्सपोर्ट किसका हुआ, चावल का। पर क्या आप ये बात नोटिस कर पा रहे हो कि उस चावल में तो पानी भी लगा है, इसने हजारों लीटर का पानी यूज किया। तो टेक्निकली हमने पता क्या किया, हमने चावल के साथ साथ हजारों लीटर का पानी भी दूसरी कंट्री में एक्सपोर्ट कर दिया। Are you able to understand this? चावल तो हमने एक्सपोर्ट करे, कोई इससे मना नहीं कर रहा, दूसरी कंट्री में हमने चावल भेजे, पर भैया चावल बनाने के लिए भी तो हजारों लीटर का पानी यूज हो गया, वो भी तो साथ में एक्सपोर्ट हो गया वहां पे, तो इसलिए हमें दिख नहीं रहा पानी वो, पर एक्चुअल में पानी है उसके अंदर। तो इसी को बोलते हैं वर्चुअल वाटर एक्सपोर्ट। समझे इस टर्म का मीनिंग क्या है? तो ये वर्ड आपको अपने आंसर में यूज करना होगा। तो जब इंडिया दुनिया में सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है चावल का, तो डेफिनेटली पानी भी हम बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट कर रहे हैं उसके साथ ही साथ। Do you get the point? तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए इसके रिगार्डिंग। वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स का अर्थ क्या है, वाटर गजलिंग क्रॉप्स का, एंड कहीं ना कहीं वर्चुअल वाटर एक्सपोर्ट क्या होता है, ये टर्म्स की आपको क्लैरिटी यहाँ पे होनी चाहिए, ठीक है। थोड़ा नीड ऑफ irrigation की बात समझ लेते हैं। देखो irrigation की जरूरत क्यों है? जरूरत इसलिए है क्योंकि इंडिया में ना, या किसी भी जगह पे इनफैक्ट ना, रेनफॉल पैटर्न बहुत ही ऊपर नीचे है। यानी कहने का मतलब, जैसे अभी इस बार की बात करते हैं, अभी जुलाई के ना स्टार्टिंग की बात है, आई थिंक 8, 9 या 10 जुलाई की बात है, दिल्ली में इतनी बारिश हुई, कई दिनों तक बारिश, इवन बाढ़ जैसे हालात हो गए थे। हिमाचल प्रदेश में बारिश हो रही है, बहुत दिनों तक बारिश चलती रही, ठीक है ना। फिर कई टाइम ऐसा आता है जब बारिश बिल्कुल होती ही नहीं है काफ़ी काफ़ी लंबे टाइम के ऊपर। तो आप नोटिस कर रहे हो कि जो बारिश का ना बहुत ऊपर नीचे पैटर्न है, कभी बहुत बारिश होती है, कभी बहुत कम बारिश होती है। हम पूरी तरह से निर्भर नहीं रह सकते बारिश के ऊपर, हमें इस वजह से कहीं ना कहीं irrigation चाहिए ही चाहिए होगा। बाकी टाइम का वेरिएशन रहता है, स्पेस का वेरिएशन, किसी जगह के ऊपर मेघालय के अंदर बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, राजस्थान के कुछ एरियाज के अंदर बारिश हो ही नहीं रही, ये बहुत कम हो रही है। तो काफ़ी अनसर्टेनिटी है, काफ़ी इरेगुलरिटी हमें यहाँ पे देखने को मिलती है, अनरिलायबिलिटी है, ठीक है ना, इरेटिक है।
तो ये सारे कंसर्न्स रहेंगे तो वहाँ पर क्या रोल बढ़ेगा, वहाँ पे रोल बढ़ेगा ही आपका irrigation का। गेटिंग इट? बाकी आप लोगों ने ना कुछ हाइपोथेसिस सुने होंगे, जैसे फॉर एग्जांपल माल्थुसियन का हाइपोथेसिस था। बेसिकली अब तो इसको हम इतना मानते नहीं है माल्थुसियन हाइपोथेसिस को, पर पॉइंट उनका ये था कि जैसे जैसे हम नोटिस करेंगे ना कि जैसे आबादी बढ़ेगी तो बाद में लोगों के बीच में ना डिमांड फॉर फूड बढ़ती रहेगी कि यार इतने सारे लोग बढ़ गए हैं पर रिसोर्सेज तो कहीं ना कहीं लिमिटेड होते हैं। तो फ्यूचर में क्या होता है कि कभी ना कभी उन बीच में लड़ाई होती है या फिर रिसोर्सेज की डिमांड की वजह से कहीं ना कहीं भुखमरी फैल जाती है, फेमीन वगैरह हो गया, ठीक है ना, ड्रॉट वगैरह हो गया, ये सब चीज़ें हो जाते हैं। तो इन, इनका ऐसा व्यू पॉइंट था। तो आने वाले टाइम में भी आप नोटिस कर पा रहे हो, आजकल तो हमारी जो पॉपुलेशन है 700-800 करोड़ इससे भी ज़्यादा हो चुकी है अब तो, ठीक है। तो इतनी जब पॉपुलेशन जब बढ़ती जा रही है, उस पॉपुलेशन की फूड की डिमांड भी तो बढ़ेगी, बिल्कुल बढ़ेगी। उस फूड की डिमांड को कैटर करने के लिए क्या चाहिए आपको? चाहिए irrigation. तो इस तरह से होगा। बाकी मैंने आपको ग्रीन रेवोल्यूशन के बारे में बताया ही था। ग्रीन रेवोल्यूशन है, हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स हैं, तो एच वाई वी सीड्स को ग्रो करने के लिए क्या चाहिए? पानी चाहिए, ठीक है ना। इनफैक्ट ना इसको बोलते भी हैं कहीं ना कहीं ना, अगर आपको प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है तो वहाँ पर ना irrigation की ज़रूरत होती होती है। अगर आप नोटिस करोगे कोई ज़मीन है जो कि अनइरिगेटेड है, वेयर एस एक कोई ज़मीन है जो कि इरिगेटेड है, तो जो प्रोडक्टिविटी होती है ना वो इरिगेटेड लैंड की हमेशा ज़्यादा होती है as compare to unirrigated land. तो प्रोडक्टिविटी के कंसर्न्स में यहाँ पे इसका इंपॉर्टेंट फंक्शन बन जाता है। बाकी जैसे जैसे देखो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, हम बदलाव देख रहे हैं दुनिया भर में अंदर, तो वहाँ पर भी क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से फूड सिक्योरिटी हैम्पर हो सकती है। गेटिंग इट? तो अगर उसके साथ डील करना है तो irrigation होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साथ में ही फूड सिक्योरिटी तो हमें पता ही है, ठीक है ना। याद करो वो टाइम जब मैंने चैप्टर 10 के अंदर आपको पब्लिक लॉ 480 के बारे में बताया था, कैसे हम यूएसए के ऊपर निर्भर थे, वहाँ से शिप आती थी वीट लेकर, तब हम कहीं ना कहीं खाना खा पाते थे। तो अब अगर ऐसी चीज़ों से बचना है कहीं ना कहीं उसके लिए irrigation का अच्छा होना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो ये चीज़ हमने थोड़ी अभी तक समझी। अब इसके साथ ही ना हमें कुछ और चीज़ें भी समझनी है, जैसे फॉर एग्जांपल सरफेस irrigation क्या होता है, ठीक है ना, टाइप्स ऑफ irrigation अगर हम समझेंगे। सरफेस irrigation तो आप जानते ही होंगे ना, बेसिकली जो irrigation हमें कहीं ना कहीं सरफेस के ऊपर देखने को मिलता है। अब इसके अंदर ना थोड़े हमें जो टाइप समझनी है वो इनके ऊपर ज़्यादा फोकस करना है कि कैनाल irrigation क्या है, ट्यूबवेल irrigation क्या है, स्प्रिंकलर क्या है, ड्रिप irrigation क्या है, ये सारे अपने आप में इंपॉर्टेंट हैं। तो एक एक करके ना इन सभी को पढ़ने की हम कोशिश करते हैं कि आखिर इनका अर्थ क्या होता है। देखो सबसे पहले अगर मैं बात करूं, ये है आपकी एक कैनाल, ठीक है, कैनाल irrigation सबसे पहले पढ़ रहे हैं। ये आपकी एक कैनाल है, मान लो इस तरह से ना कोई नदी जा रही है, कुछ इस तरह से जा रहा है। अब हम पता क्या कर रहे हैं, हम यहाँ से ना थोड़ा जो पानी है इस तरह से कैनाल्स के माध्यम से, इस तरह से मतलब यू नो रास्तों के माध्यम से हम पानी आगे तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। Do you get the point कि कैनाल irrigation के अंदर आखिर हो क्या रहा है? यहाँ पर हो ये रहा है कहीं ना कहीं जो भी आपके इस तरह से ये जो नदियाँ वगैरह जा रही हैं, जो आपके रिवर्स वगैरह जा रहे हैं, हम कहीं ना कहीं उनका पानी इस तरह से यूटिलाइज करने की यहाँ पर कोशिश करते हैं। आपने कई बार नोटिस किया होगा ना, आपके डिफरेंट डिफरेंट आपके जो रिवर प्रोजेक्ट्स होते हैं वो इसमें हमारी हेल्प कर देते हैं कि मान लो यहाँ पर एक किसान का खेत है, यहाँ पर खेत है, यहाँ पर खेत है, तो हम क्या करेंगे, इसका ये पानी ना आगे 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 और चैनलाइज करने की कोशिश करेंगे, फिर उसका पानी कहीं और आगे यूटिलाइज होगा। इस तरह से खेतों तक हम पानी पहुंचाने की कोशिश करते हैं। इसको बोलते हैं कैनाल irrigation मेथड। एग्जाम्पल दे दीजिए सर। देखो आपने ना शायद इंदिरा गांधी कैनाल के बारे में सुना होगा, राइट। ये आपको नदर्न इंडिया वाली साइड में आपको देखने को मिल जाती है इंदिरा गांधी कैनाल। तो वहाँ पर ये सिस्टम है, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, इनमें भी ये सिस्टम काफ़ी हद तक ये वर्क करता है। तो जो रिवर वैली प्रोजेक्ट्स होते हैं वो यहाँ पर कैनाल irrigation के अंदर यूज़ किए जाते हैं। Do you get the point कि आखिर कैनाल irrigation क्या है? सिंपली आप इमेजिन करो ना, ये देखो, ये कैनाल्स के माध्यम से इस तरह से पानी आ रहा है, उसको फिर आगे हम लेके जा रहे हैं, ठीक है ना। अपने आप में ना पिक्चर आप देखोगे ना, आपको अपने विजुअलाइजेशन हो जाएगी कि हाँ यार कैनाल irrigation के अंदर ना इस तरह से कहीं ना कहीं आपके पानी होता है, आपके रिवर्स वगैरह आते हैं, उनको हम इस तरह से यूटिलाइज कर लेते हैं। पर दिक्कत कई बार पता क्या आती है, हो सकता है ये जो पानी हो या जो ये जो नदी आ रही है, ज़रूरी है कि ये साल भर बहे, हो सकता है ये नदी सीजनल हो, तब क्या होगा, बीच में कुछ महीने ये क्या करे होएगा, ये वाली जो नदी है बीच के कुछ महीने ये सूख जाएगी, तब फिर दिक्कत आ जाएगी। गेटिंग इट? तो बेहतर यही होता है कि कहीं ना कहीं अगर ना पेरिनियल रिवर्स हों, जो साल भर यहाँ पे हमें रिवर्स देखने को मिलती हैं, अगर वो होंगी तो कहीं ना कहीं बढ़िया हमारे लिए सही चीज़ रहेगी। और एक्चुअल में ना अगर आप नोटिस करोगे ये काफ़ी फेमस है, पर सबसे फेमस ये नहीं है, मतलब canal irrigation is not the most widely practised. तो वाइडली प्रैक्टिस क्या है, वो है ये। आपने वेल्स के बारे में या आपने ट्यूबवेल के बारे में पक्का सुना होगा, देखा भी होगा अपनी ज़िंदगी के अंदर, स्पेशली जो लोग, ठीक है ना, रूरल बैकग्राउंड से आते हैं, उन्होंने तो पक्का इसके ऊपर नहाए भी होंगे, ठीक है। तो ये ट्यूबवेल के थ्रू कहीं ना कहीं आप irrigation सिस्टम करने की कोशिश कर रहे हो। यहाँ पर क्या होता है, आप नीचे से कहीं ना कहीं पानी यूटिलाइज करते हो एंड उसको इस तरह से अपने खेतों में देने की यहाँ पे कोशिश करते हो, ठीक है ना। आपके इस तरह से ये इलेक्ट्रिक मोटर हो सकती है आपका, ठीक है ना, डीजल इंजन हो सकता है। इनके माध्यम से आप क्या कर रहे हो, नीचे से पानी ऊपर लाने की कोशिश कर रहे हो। जैसे एक ना वेल वगैरह हो गया नीचे तो पंद्रह मीटर तक हो सकता है जनरली, उससे ज़्यादा भी थोड़ा बहुत हो जाता है, पर वहाँ से आप कहीं ना कहीं पानी ऊपर लाने की इस तरह से कोशिश करते हो ताकि कहीं ना कहीं आपका पानी आप देख पाओ। तो एक्चुअल में अगर आप नोटिस करोगे पंजाब वगैरह में तो बहुत पॉपुलर है ये चीज़, ठीक है ना। और इनफैक्ट इंडिया में अगर मैं बात करूँ ना, आपसे कोई पूछे कि सबसे most popular form of irrigation आज के टाइम के ऊपर क्या है इंडिया के अंदर, तो आप यहाँ पर इसका नाम किसका बताओगे, आप वेल या ट्यूबवेल irrigation का ही बताओगे। सेकंड मोस्ट पॉपुलर की पूछे तब आपका कैनाल irrigation आंसर आएगा, पर मोस्ट पॉपुलर के अंदर आपका क्या आएगा, आपका ट्यूबवेल या वेल irrigation ही हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो जिन एरियाज के अंदर हमारे पास अच्छा खासा ग्राउंड वाटर होता है वहाँ पर ये मेथड बहुत अच्छे से काम करता है, मतलब अच्छे से यूटिलाइज किया जाता है। पर जब आप ज़रूरत से ज़्यादा कहीं ना कहीं ग्राउंड वाटर को यूज़ करते हो तो उसके फिर अपने अपने नुकसान होने लग जाते हैं, जिसके बारे में आप जानते भी होंगे। Getting it. On the other hand अगर आप नोटिस करोगे जो इंडिया का जो पेनिनसुलर वाला एरिया है, जो इंडिया का जो पेनिनसुलर पार्ट है, वहाँ पर क्या होता है ना, वहाँ पर आपकी जो ज़मीन है वहाँ पर आपको हार्ड रॉक्स देखने को मिलते हैं। अब अगर हार्ड रॉक्स होंगे तो कहीं ना कहीं पानी को ऊपर लेके आना बहुत मुश्किल होगा। इस वजह से पेनिनसुलर वाले पार्ट के अंदर ना आपको जो ये जो है ना ज़्यादा जो यूटिलाइज होता हुआ नहीं देखने को मिलता, पर बाकी एरियाज़ के अंदर अगर आप नोटिस करोगे तो वहाँ पर अच्छा खासा यूटिलाइजेशन हमें देखने को मिल जाता है। ठीक है, आपका पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न यूपी, वहाँ पर अच्छा खासा देखने को मिलता है। एक साथ में ना एक चीज़ और भी लिंक्ड है, इस मोटर को आपने रन भी तो करना है, उसके लिए क्या चाहिए आपको, बिजली, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी चाहिए। तो जिन एरियाज़ के अंदर आपको सस्ती बिजली मिलती है तो वहाँ पर भी आप देखते हो कि यार हाँ इन सभी चीज़ों को आपके यूज़ किया जाता है। तो इसी वजह से कहीं ना कहीं ये मोस्ट पॉपुलर सिस्टम आज के टाइम के ऊपर देखता हुआ हमें मिल जाता है। उसी तरह से अगर मैं बात करूं तो एक सिस्टम है आपका, वो है टैंक irrigation. ये देखो, ये इस तरह से आप देख पा रहे होंगे, ये वाला जो टैंक irrigation वाला सिस्टम है ना, ये आपके साउथ इंडिया में पॉपुलर है, बाकी जगह कम यूज़ होता है, पर साउथ इंडिया में थोड़ा बहुत हो जाता है यूज़। स्पेशली आप आंध्र प्रदेश की बात कर लो, आप तमिलनाडु की बात कर लो, तो सदर्न इंडिया के इन कुछ एरियाज़ के अंदर आपको यहाँ पे टैंक irrigation होता हुआ देखने को मिल जाता है। तो कुछ नहीं है टैंक irrigation का मीनिंग बहुत ही सिंपल सा, जैसे आप पिक्चर के अंदर इमेजिन भी कर पा रहे होंगे। तो यहाँ पर इस तरह के आपके टैंक्स होते हैं, कुछ नेचुरल भी हो सकते हैं, कुछ मैन मेड भी हो सकते हैं, ठीक है ना। इस तरह से इनको यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया जाता है और ये जो वाटर स्टोर कर लिया जाता है यहाँ पे, ठीक है ना। वाटर स्टोरेज का बहुत अच्छा ये माध्यम बन जाता है। कहीं ना कहीं कल को जब इनको यूटिलाइज करना हो इस पानी को, तो वहाँ से इस पानी को यूटिलाइज किया जा सकता है। तो पानी स्टोर कहाँ से कर रहे हैं? हो सकता है सर ये बारिश का पानी हो, कोई नदी का पानी हो, कोई स्ट्रीम का पानी हो, तो वहाँ से पानी आएगा, कहीं ना कहीं उसको यहाँ पे हम इकट्ठा कर लेंगे। जैसे जैसे यूटिलाइजेशन होगी उसकी तो उसको हम अकॉर्डिंगली यूज़ करते रहेंगे। ध्यान में रखना कौन से दो एरियाज के अंदर पॉपुलर है, ये आपका आंध्र प्रदेश हो गया, आपका तमिलनाडु हो गया। ये कुछ चीज़ों के रिगार्डिंग हमें इसकी पॉपुलैरिटी यहाँ देखने को मिल जाती है। ठीक है सर, ये बात तो हमें थोड़ी क्लैरिटी मिली इन सभी चीज़ों के रिगार्डिंग, चाहे वो टैंक irrigation हो गया या आपका कैनाल irrigation हो गया या आपका ट्यूबवेल। पर कोई भी मेथड आप देखो, चाहे आप कैनाल irrigation की देख लो, ट्यूबवेल की देख लो, यहाँ पे पता क्या कर रहे हो आप, अपनी खेत को भरे जा रहे हो। इनफैक्ट ना मैंने तो यहाँ पे खुद देखा हुआ है, यहाँ पे पता क्या होता है, ट्यूबवेल दिन रात चलता रहता है कई बार, स्पेशली अगर बिजली सस्ती होती है। फिर क्या होता है कि ना हम हमारा जितना पूरा खेत है उस पूरे खेत को पानी से ऐसे भर दिया जाता है। समझे इस बात को? तो इन, इन सिस्टम्स को ना कई बार हम फ्लड irrigation से नाम से भी जानते हैं। क्या बोला मैंने? फ्लड। फ्लड का मतलब होता है पूरा भर देना, जैसे फ्लड्स आते हैं ना वैसा। कई बार चावल के खेतों को इस तरह से फ्लडिंग हो रखी होती है, वहां पे पानी पूरा भरा ही पड़ा रहता है कई कई दिनों तक। तो जब आप ऐसा करोगे तो आपको नहीं लगता कि जो हम बात कर रहे थे किसकी, वाटर यूज एफिशिएंसी की, अभी फॉर्मूला पढ़ के आए हैं, वहां देखा था कितना पानी अवेलेबल है, कहीं ना कहीं कितना उसको एक्चुअली वो यूज कर रहा है, फर्क समझा था ना दोनों के अंदर। तो क्या आपको लगता है यहाँ पर इन सिस्टम्स के अंदर, फ्लड irrigation वाले सिस्टम के अंदर, डू यू रियली थिंक कि जो वाटर यूज एफिशिएंसी है वो हमारी अच्छी होगी? Answer is clearly no. अब समझ आया ना कि अठतीस परसेंट जो मैंने आपको बताया कि इंडिया में वाटर यूज एफिशिएंसी बहुत कम है, लगभग थर्टी एट परसेंट, वो क्यों है? वो इसीलिए है क्योंकि हम पानी बहुत सारा बहाते रहते हैं, डालते रह रहे हैं, पर एक्चुअल में पौधे को जितनी ज़रूरत है वो हमें ध्यान में है ही नहीं। समझे इस बात को? तो ये वाटर यूज एफिशिएंसी का भी यहाँ पे क्लियर लिंकेज हमें देखने को मिलता रहता है। बाकी आप और खुद सोचो यार, ये पानी ऐसे ज़मीन पे पड़ा हुआ है, मतलब आपके खेत में पड़ा हुआ है, आपके पौधे को नहीं चाहिए, तो बहुत सारा पानी एवेपोरेट हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। कई बार होता है कि कुछ जगह के ऊपर पानी के साथ एवेपोरेट होने के साथ साथ ना नीचे से जो कहीं ना कहीं आपके जो सॉल्ट वगैरह हैं वो भी बाहर आ जाते हैं, कैपिलरी एक्शन जिसको बोलते हैं, उससे कहीं ना कहीं आपकी जो सॉइल हैं उसके रिगार्डिंग कुछ इश्यूज आ सकते हैं। आप सुनते हैं ना सॉइल एल्कलिनिटी के बारे में या फिर सैलिनिटी ऑफ सॉइल्स के बारे में, तो वो सब कंसर्न्स भी आ जाते हैं। Plus at the same time मान लो आपने पानी बहुत ज़्यादा भर रखा है अपने खेत के अंदर, तो क्या आपको नहीं लगता उस पानी के साथ साथ जो ऊपर की फर्टाइल मिट्टी है कई बार वो भी बह के जा सकती है? तो ये सारे बहुत सारे कंसर्न्स हैं। और बाकी आप तो जानते ही हो कि इंडिया में चार परसेंट फ्रेश वाटर रिसोर्सेज हैं और सत्रह परसेंट दुनिया की पॉपुलेशन है। तो अगर ऐसा होगा तो कैसे हम इस चीज़ को बैलेंस कर पाएंगे? तो उसी के लिए ना काफ़ी सारे लोगों के द्वारा सजेस्ट किया जाता है क्या, माइक्रो irrigation. आपने नाम पक्का सुना हुआ है, ठीक है ना, माइक्रो irrigation का नाम सब सुनते हैं, पर कहीं ना कहीं कैसे इसको इंप्लीमेंट करना है वो हम आज देखेंगे। एक्चुअल में होता क्या ना, माइक्रो irrigation की जो मैं बात कर रहा था ना, वाटर यूज एफिशिएंसी के बारे में, वो बहुत अच्छी है।
अब आप लोग सोच रहे होंगे सर ऐसा क्यों? जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे पहले मैं आपको ड्रिप irrigation के बारे में समझाता हूँ। ड्रिप irrigation ना माइक्रो irrigation का ही एक तरीका है, ठीक है। यहाँ पे आप नोटिस कर रहे हो इस तरह से ना आपकी पाइपें लगी हुई हैं, ये पाइप देख पा रहे होंगे आप लोग। अब यहाँ पर देखो ये पानी ना ऐसे जिसको बोलते हैं ना टिप टिप करके होता है, तो टिप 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 इस तरह से आपका पानी देखने को मिलेगा। तो जितने आपकी जड़ों को ज़रूरत है एग्जैक्टली उसी मात्रा में इसको पानी मिलेगा। Do you get the point? तो यहाँ पर जो हम करते थे ना कि अपने खेत को पूरा फ्लड कर दिया, वो चीज़ नहीं हो रही। जितनी ज़रूरत है कहीं ना कहीं उतना पानी इसको धीरे धीरे करके मिलता रहेगा। तो डोंट यू थिंक कि इससे वाटर यूज एफिशिएंसी बेहतर होगी? अरे बिल्कुल होगी यार, साफ साफ दिख रहा है इसके अंदर, समझे इस बात को। तो ड्रिप irrigation के माध्यम से ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से हो सकती हैं। हमारी जो फर्टाइल सॉइल का लॉस है वो नहीं होगा, पानी डायरेक्टली उस तक पहुंच पाएगा, तो उनकी ग्रोथ भी अच्छी खासी हो पाएगी। जो किसान अपनी इन्वेस्टमेंट कर रहा है, जो इनपुट डाल रहा है, उसको उसका आउटपुट भी मिलेगा। अदरवाइज हो पता क्या रहा है कि कहीं ना कहीं दिक्कतें आ जाती हैं irrigation की वजह से ही। बाकी आप नोटिस करो, मैंने आपको फर्टिगेशन भी समझाया, इसके माध्यम से आप फर्टिगेशन भी अच्छे से कर पाओगे कि जितना फर्टिलाइजर चाहिए बिल्कुल उसी मात्रा में यहाँ तक इसके पास पहुंचता रहेगा। तो हर मामले में ना ये बढ़िया चीज़ है। Do you get the point? हर मामला नहीं बोलना चाहिए, मतलब ये बढ़िया चीज़ है, बट कुछ कंसर्न्स भी हैं, कंसर्न्स पे आऊँगा, बट अभी तक आपने ड्रिप irrigation का थोड़ा मीनिंग समझ लिया होगा कि ड्रिप irrigation का आखिर ये वर्क कैसे करता है एंड क्यों हमें ये ऐसा लग रहा है कि एक अच्छी चीज़ है, ठीक है ना। इतना तो थोड़ा एक बेसिक आइडिया आपको ड्रिप irrigation के बारे में लग गया होगा। यहाँ पर ना कभी आपसे वो UPSC पूछे कि ट्रिकल irrigation के बारे में, तो दरअसल में कुछ नहीं है, जो ट्रिकल irrigation है ना वही ड्रिप irrigation का दूसरा नाम है। डायरेक्टली पानी आपके सॉइल के पास जाता है, साथ में ना ये पानी डायरेक्टली वहीं जाएगा जहां इसकी जरूरत है। तो पता क्या होता है, यहाँ पर जो वीड वगैरह होते हैं ना, जो अनवांटेड होते हैं, उनकी ग्रोथ भी यहाँ पे नहीं होती। अदरवाइज क्या होता है, पानी जब अवेलेबल होता है ना तो वहां पर कुछ अनवांटेड प्लांट्स वगैरह यहाँ पे, वीड्स वगैरह यहाँ पे ग्रो करने लग जाते हैं। पर यहाँ पर बिल्कुल सही जगह के ऊपर हम सही मात्रा में पानी डाल रहे हैं तो वीड ग्रोथ वगैरह भी यहाँ पे काफ़ी हद तक रिस्ट्रिक्ट हो जाती है। ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। बाकी और फंगल डिजीज़ वगैरह हो गया, वो भी यहाँ पर कम हमें देखने को मिलती है। तो इस तरह से यहाँ पे बहुत सारे बेनिफिट्स हमारे यहाँ पे ड्रिप irrigation के अंदर तो हैं। उसी तरह से ये रहा आपका क्या, ये है आपका स्प्रिंकलर irrigation. अब इसके अंदर क्या होगा, स्प्रिंकलर irrigation की मदद से क्या हो रहा है कि बेसिकली ना आप यहाँ पर देख पाओगे कि किस तरह से पानी बिल्कुल उस तरह से प्रोवाइड किया जा रहा है जैसे आपकी बारिश होती है, ठीक है ना। आप, आपने देखे होंगे इसको कि एक जगह से इस तरह से पानी यहाँ पे स्प्रिंकल हो रहा है अलग-अलग डायरेक्शंस के अंदर। तो यहाँ पर भी ना हम वाटर यूज एफिशिएंसी को हम और बढ़ा सकते हैं। गेटिंग इट? जैसे रेनफॉल हो रही है बिल्कुल उसी तरह से हमें यहाँ पे पानी गिरता हुआ यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अलग-अलग क्रॉप्स के लिए, इवन आपके छोटे एरियाज के लिए या बड़े एरियाज के लिए भी यहाँ पर ही यूज़ काम आ जाएगा। तो स्प्रिंकलर irrigation भी इस तरह से आप नोटिस कर पाओगे, ये फायदेमंद है। बाकी एट द सेम टाइम आपकी सॉइल इरोजन इस केस में भी नहीं होगी।
फ्लड irrigation में देखा था ना सॉइल इरोजन हो जाती है, यहाँ पर ऐसा नहीं होगा। चाहे आप स्प्रिंकलर की बात कर लो, चाहे आप बात कर लो ड्रिप irrigation की बात कर लो। तो ये बात तो समझ आई। Plus at the same time कल को मुझे कुछ फर्टिलाइजर्स हो गया, कुछ और चीज़ या कुछ पेस्टिसाइड्स हो गया, वो डाल के कहीं ना कहीं डालने हैं, मतलब खेत में डालने हैं, तो इसके अंदर, इस पानी के अंदर आप उनको भी घुला सकते हो एंड वो कहीं ना कहीं जैसे पहुंचेगा तो उसके अंदर भी फायदा हो जाएगा। तो application of you know inputs is very easy and I should say rather I should say कि काफ़ी इफेक्टिव होता है इस चीज़ के अंदर। तो ये कुछ चीज़ें हमें पता होनी चाहिए स्प्रिंकलर और ड्रिप के बारे में। उसी तरह से ना एक होता है हमारे पास सब सरफेस irrigation. अब सरफेस तो होता है जो सरफेस के ऊपर हो, मतलब मिट्टी के ऊपर जो चीज़ देखने को मिलती है। सब सरफेस मतलब सरफेस के नीचे। अब आप लोग सोच रहे हो सर मिट्टी के नीचे नीचे irrigation हो रही है, बिल्कुल सही बात है। देखो यहाँ पे नोटिस करना, जैसे ये आपके कुछ प्लांट्स कुछ क्रॉप्स लगी हुई हैं, ये आपकी मिट्टी यहाँ पे है, तो मिट्टी से नीचे ना आपके यहाँ पे एक पाइप जा रही है। ये देखो ये पाइप है ना, ये ब्लैक कलर की, ये ये अब जो ग्रीन में मार्क करें, ये आपकी पाइप है यहाँ पे। तो इसके माध्यम से क्या हुआ, ये जमीन के नीचे चल रही है पाइप। अब इसके माध्यम से पता क्या होगा, पानी किसको चाहिए, पानी आपकी जड़ों को चाहिए। गेटिंग इट, पानी आपकी जड़ों को चाहिए होगा, वो कहीं ना कहीं अपने आप उससे पौधा ग्रो करेगा, वो अलग अलग जगह पे चीज़ें पहुंचा देगा। तो यहाँ पर ना जो आपकी पाइप लगाई जाती है वो दरअसल में नीचे लगाई जाती है, और इसके माध्यम से फिर जितना इतना धीरे धीरे करके पानी चाहिए होता है वो उसको हम यहाँ पे पहुंचाते रहते हैं। This is known as sub surface irrigation. ये भी अपने आप में काफ़ी इफेक्टिव है। गेटिंग इट, मीनिंग समझ आया इसका। उसी तरह से ये एक और भी है सेंटर पिवट irrigation. ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट एक बेसिक आइडिया ले लो कि यहाँ पर होता क्या है। यहाँ पर ना इस तरह की एक आप मशीन देख सकते हो, ठीक है, जो आप यहाँ पे सामने देख भी रहे हो, इस तरह की आप एक मशीन इमेजिन कीजिए। तो इस मशीन की मदद से ना आप क्या कर रहे हो, एक तरह से इसको आपने क्या कर दिया, आप पानी पहुंचाने की कोशिश कर रहे हो। होता क्या है, ये जो मशीन आपको है ना, ये एक हाइट पे होती है, दो से चार मीटर की हाइट के ऊपर, इस तरह से आगे पूरी लंबी यहाँ पे चेन है आगे तक। तो इस तरह से आपको पानी इधर उधर पहुंचाना हो तो उसके माध्यम से आप यहाँ पर पहुंचा सकते हो, ठीक है। ये जो टावर्स ऊपर लगे हुए हैं ना, ये टावर्स ऐसे रोटेट करते हैं, ऐसे रोटेट करेंगे टावर्स, कहीं ना कहीं उससे ना अलग अलग डायरेक्शन के अंदर किस एरिया के अंदर पानी डालना है तो बहुत इफेक्टिवली डाल सकते हो, ठीक है। तो ये कुछ माध्यम है आपके किस चीज़ के, माइक्रो irrigation के ये तरीके हैं। बट मेजरली जब हम बात करेंगे ना तो आप ड्रिप irrigation और स्प्रिंकलर irrigation ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। तो सर फायदे तो हमें अच्छे खासे दिख रहे हैं, ठीक है ना, मैंने इनफैक्ट यहाँ पे लिखे भी होंगे। हाँ जी, फायदे हमें दिख रहे हैं, जैसे for example water use efficiency हो गया, प्रोडक्टिविटी हम समझ चुके हैं क्यों बेहतर होगी, ठीक है। कल को ग्राउंड वाटर जैसे इश्यूज जो आज हम देख रहे हैं, पंजाब हो गया, कुछ और स्टेट्स के अंदर हो गया, वो भी नहीं आएंगे, क्योंकि आजकल जो हम दिक्कत क्यों आ रही है, हम ग्राउंड वाटर से इतना पानी ले रहे हैं ना, उसकी वजह से दिक्कत आ रही है। पर अब ये दिक्कतें भी नहीं आएंगी माइक्रो irrigation की मदद से। प्लस साथ ही साथ जो फर्टिगेशन वाला बताया मैंने आपको, तो फर्टिलाइजर की जो एफिशिएंसी थी वो भी यहाँ पर इंप्रूव होगी। बाकी जो और इश्यूज हैं, ठीक है ना, जैसे आपका फार्म रन ऑफ हो गया, ठीक है, सैलिनिटी का उतना इशू नहीं है, ठीक है, सैलिनिटी तो होती है, ये ये इसको काट देना, ठीक है ना, मैं आपको समझाऊंगा ये चीज़ बारे में, ये तो नहीं है। बाकी सॉइल इरोजन हो गया, ये सारी चीज़ों को आप प्रोटेक्ट कर पाओगे। प्रिसीजन फार्मिंग याद करो, agriculture वाला चैप्टर नंबर टेन, वहाँ प्रिसीजन फार्मिंग, स्मार्ट agriculture में पढ़ा के आऊँ आपको, वो चीज़ के अंदर आप उस चीज़ कर, कर पाओगे। एनर्जी एफिशिएंसी हो गया और ओवरऑल प्रोडक्टिविटी अगर आप देखोगे, यील्ड देखोगे तो यहाँ पे बेहतर होती है। ये सारे हैं फ़ायदे। कुछ इकोनॉमिक सर्वे ने भी इसके ऊपर ना अपना स्टडीज़ करी थी 2019-2020 के अंदर, तो इन्होंने ये बात नोटिस करी कि अगर आप इसको यूज़ करते हो तो आपका जो पानी यूज़ होता है वो 20 टू 48% के बीच में कम यूज़ होता है, सेम उस चीज़ के लिए। समझे इस बात को? किसी किसान के लिए बहुत फ़ायदेमंद था तो वहाँ पर 48% तक पानी सेव हो गया, किसी किसान के लिए फ़ायदेमंद कम था तो वहाँ पर 20% पानी सेव हुआ। पर पानी सेव होता है इसके अंदर, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं। एनर्जी सेविंग्स भी इन्होंने बताई है, साथ साथ इन्होंने बताया कि लेबर कॉस्ट की भी कम ज़रूरत पड़ी, फर्टिलाइजर्स की सेविंग हुई, तो हर चीज़ के अंदर यहाँ पे हमें सेविंग देखने को मिली है। And at the same time जो आपकी क्रॉप प्रोडक्शन है वो भी यहाँ पे बूस्ट हो रही है। तो हर तरह से इकोनॉमिक सर्वे ने बोला है कि यहाँ पर हमें फ़ायदा ही फ़ायदा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। पर ध्यान रखना, ये सिक्के का सिर्फ एक पहलू है, फ़ायदे हमने देखे, पर आप लोग सोच रहे होंगे सर फिर किसान कर क्यों नहीं रहे इस चीज़ को इतना अडॉप्ट, क्योंकि कुछ कमियां अभी भी एग्जिस्ट करती हैं। क्या है सर वो कमियां? वो कमियां हैं कुछ ये। पहली चीज़ है, इसको सेटअप कॉस्ट हो गया, इसकी इन्वेस्टमेंट हो गया, थोड़ी मुश्किल है। ये देखो, सब सरफेस irrigation की बात करो, ड्रिप irrigation की बात करो, क्या आपको लगता है कि एक छोटे किसान के लिए ये पैसा लगाना इस चीज़ के ऊपर पॉसिबल है? नहीं, इसको लगाने के अंदर अच्छा खासा पैसा लग जाता है यार, समझे? ये स्प्रिंकलर वगैरह लगाने हो ठीक ठाक पैसा लग जाता है। यहाँ पर भी इसके लिए भी। ऑन द अदर हैंड अगर आप सोचो ये जो ट्यूबवेल वगैरह हो गया वो लगाना महंगा है, मतलब उसमें भी पैसे लगते हैं, ऐसा नहीं कि फ्री में लग रहा है, उसमें भी थोड़े बहुत पैसे लगते हैं, पर इस पर्टिकुलर चीज़ के कंपैरिजन में वहाँ पे बहुत कम पैसे लगते हैं। ये अपने आप में ना काफ़ी कॉस्टली चीज़ है, तो इस वजह से अब किसानों के पास पैसा है ही नहीं, तो कैसे इसके ऊपर स्विच करें। बाकी और देखो, और एग्जाम्पल समझो, यहाँ पर आप नोटिस कर रहे हो ये जो स्प्रिंकलर्स हैं, ये पानी इस तरह से स्प्रिंकल करते हैं, इनके अंदर जो पाइप्स वगैरह लगी होती हैं, अगर मान लो जो पानी हुआ थोड़ा बहुत भी उसके अंदर कुछ कंकर कुछ भी इस तरह की चीज़ें होंगी, तो क्या आपको लगता ये जो पाइप्स हैं ये ब्लॉक हो जाएंगी? बिल्कुल हो जाएंगी, बिल्कुल। कुछ ना कुछ अगर पानी के अलावा भी कुछ और चीज़ आ जाती है तो आप खुद भी देखते हो ना, आपके कई बार नल वगैरह भी ब्लॉक हो जाते हैं। क्यों होते हैं? कुछ एक्स्ट्रा कुछ वेस्ट मटेरियल आ गया, इनके अंदर कुछ आ गया, कुछ सैलिनिटी वगैरह की वजह से कुछ ना कुछ आ गया, बिल्कुल हो सकता है। पानी अगर खारा हो तो ये ब्लॉक हो सकते हैं। फिर क्या करना पड़ेगा किसान को? उसकी रिपेयर करवाओ, रिपेयर के अंदर और पैसा आ रहा है, फिर बड़ी दिक्कत है। तो यहाँ पर ना इस तरह के मुद्दे हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं कि क्यों इसके रिगार्डिंग कुछ कंसर्न्स हैं। बाकी अगर आप नोटिस करो छोटे किसानों के लिए देखो काफ़ी दिक्कत है, बड़े किसान तो पैसा लगा देंगे, ठीक है, वो तो इस चीज़ को कर लेंगे, पर छोटे किसानों के लिए ये चीज़ थोड़ी दिक्कत आ जाती है। ऊपर से आप एक चीज़ और इमेजिन करना, जैसे इसी की बात करते हैं, ये वाला। अब कल को हो सकता है किसी ने ना ये फसल मतलब you know harvest करनी है, मतलब फसल बन पक चुकी है, अब इसको अब इसको काटना है, तो क्या आपको लगता है बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा कि यार उस फसल को काटते टाइम मैं कहीं ना कहीं ना ये जो हमारा ड्रिप irrigation है इसको नुकसान ना पहुंच जाए, किसी के पैरों की वजह से या किसी भी औजार की वजह से इसको कुछ नुकसान ना हो जाए। तो बहुत ही केयरफुल मैनेजमेंट की रखनी पड़ती है। तो ये बड़ी एक दिक्कत आ जाती है। और क्या एग्जाम्पल्स हैं, और आप नोटिस करो इंडिया में हर जगह के ऊपर हमेशा तो बिजली नहीं ना होती। आप जानते हो बिजली के कट लगते हैं गांव वगैरह में तो बहुत ज़्यादा लगते हैं अभी भी, ठीक है ना। तो अगर आपको लगता है ये ड्रिप irrigation वगैरह के लिए आपको थोड़ा एनर्जी सोर्सेज चाहिए होंगे, अगर वो अवेलेबल नहीं है तो ये irrigation सिस्टम हो सकता है काम ना करे। बाकी रीजनल इनइक्वालिटी हमें देखने को मिलती है, कुछ बढ़िया जगह है वहाँ पर ये चीज़ आपको मिल जाएगी, कुछ पिछड़े हुए क्षेत्र हैं वहाँ पे आपको नहीं देखने को मिलेगी। टेक्निकल सपोर्ट चाहिए, ठीक है ना। किसानों को कई बार लगता है यार नहीं हम तो ऐसे ट्यूबवेल के थ्रू ही करते काम आए हैं, हम इसको कैसे अडॉप्ट करेंगे, काफ़ी टेक्नोलॉजी वगैरह यूज़ हो जाती है यहाँ पे, तो वो एक कंसर्न रहता है। बाकी मैंने जैसे आपको बताया सॉइल पार्टिकल्स हो गया, आपके एल्गी हो गया, वो चीज़ें फंस जाती हैं, उनमें क्लॉगिंग हो जाती है, वो ब्लॉक हो जाती हैं, तो ये कुछ कंसर्न्स रहते हैं। तो कभी भी ना आपको कोई पूछे कि भैया माइक्रो irrigation क्या एक अच्छी चीज़ है या बुरी चीज़ है, आपको बताना यही है कि हाँ अच्छी चीज़ है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, पर कहीं ना कहीं कुछ चैलेंजेस एग्जिस्ट करते हैं। कभी भी एक साइड का आंसर मत लिखा ना कि हाँ हम माइक्रो irrigation को अडॉप्ट कर लें, करना है बिल्कुल सही बात है, करना है, पर ये चैलेंजेस को भी कहीं ना कहीं एड्रेस करना होगा। वो छोटे किसानों के पास ना अभी नहीं है उतनी कैपेबिलिटी यार कि ये आसानी से अडॉप्ट कर लें, इतने सारे चैलेंजेस उनको यहाँ पे ओवरकम करेंगे तब जाके वो चीज़ होगा। नहीं है मेरे पास पैसे, कैसे मैं कर दूँ? आप कहने के लिए बहुत आसान लगता है कि यार हाँ हमारे सभी किसानों को माइक्रो irrigation करनी चाहिए, ठीक बात है, बट कहीं ना कहीं कुछ इतने इश्यूज हैं वहाँ पर, खाने के पैसे नहीं है हमारे किसानों के पास, तो कैसे मतलब मतलब पैसा बहुत कम है, वैसे टाइम के ऊपर कैसे ये सेटअप करें? तो कुछ ना कुछ सरकार की कुछ पॉलिसीज आनी चाहिए जो कि इस चीज़ के अंदर इंटरवेंशन करें, तभी आप एक प्रोग्रेसिव चीज़ बता पाओगे। अदरवाइज बहुत सारे बच्चे ना लिखते क्या हैं कि एक ही साइड के ऊपर लिखते हैं। इनफैक्ट ना मैं आपको यूपीएससी का एक मेंस का क्वेश्चन दिखाता हूँ, ये देखना, यूपीएससी ने मेंस में क्वेश्चन पूछा, जी ध्यान से पढ़ना इस क्वेश्चन को, how and to what extent would micro irrigation help in solving India's water crisis. India का जो पानी का क्राइसिस है उसको सॉल्व करने में कैसे और किस हद तक माइक्रो irrigation सक्सेसफुल हो सकता है। अब बहुत सारे बच्चों ने क्वेश्चन इसको पढ़ा और लिखा है माइक्रो irrigation के बेनिफिट्स, बात ठीक है, पर उसने साफ साफ क्वेश्चन है ना, आपके एग्जामिनर ने साफ साफ पूछा है किस हद तक ये सक्सेसफुल है, तो वो आपसे साफ साफ चैलेंजेस पूछ रहा है यहाँ पे, तो आपको बताने होंगे चैलेंजेस भी। आप बताओगे इसके बेनिफिट्स कि माइक्रो irrigation हाँ इस तरह से फायदेमंद होगा, पर एक लिमिटेड एक्सटेंट तक ही उसका बेनिफिट हो सकता है। क्यों? क्योंकि उसमें कुछ चैलेंजेस हैं, हर किसान के लिए पॉसिबल नहीं है। ये आपको लिखना पड़ेगा इस चीज़ के अंदर। वो एग्जामिनर चीख चीख के ये बात बोल रहा है कि मुझे चैलेंजेस भी बताओ, तो अगर आप सिर्फ एक एस्पेक्ट ऑफ द स्टोरी लिखाओगे ना तो मार्क्स भी फिर आधे ही मिलेंगे। समझे इस बात को? ठीक है, I am sorry अगर मैं थोड़ा ज़्यादा, ठीक है, आपके साथ वो करता हूँ, बट थिंग इज़ कि आपको मैं चाहता हूँ कि आप आप जितने भी स्टूडेंट्स मेरे देख रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि आपके मेंस के अंदर मार्क्स अच्छे से अच्छे आए। मेंस क्या, जिसमें भी प्रीलिम्स, इंटरव्यू, सब जगह के ऊपर। तो मैं कोशिश करता हूँ आपको एक थ्री सिक्सटी डिग्री व्यू यहाँ पे देने की कोशिश करूँ ताकि कोई दिक्कत ना आए आपको। गेटिंग इट? चलो ठीक है सर, ये बात तो चलो समझ आई कि क्या क्या इश्यूज थे। अब हमारी ना कुछ सरकार की योजनाएं हैं, इनफैक्ट आपकी बुक के अंदर भी ना बहुत सारी स्कीम्स के बारे में जिक्र किया गया है, but to be very honest ना उन स्कीम्स को बहुत डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको। देखो, आप प्रीलिम्स की बात करो, आप मेंस की बात करो, कौन से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो कहीं ना कहीं आपकी न्यूज़ में होंगे। और आप देखो ना कि जब भी हम डिस्कस करते हैं प्रीलिम बूस्टर के अंदर या करंट अफेयर्स, आप जहाँ पे से भी फॉलो करते हो वहाँ पर हम इसको इन चीज़ों को बारे में पढ़ते रहेंगे। तो जो भी न्यूज़ में आ रही ना स्कीम, आपको वो गो थ्रू करनी है। कोई पाँच साल दस साल पुरानी जो स्कीम चल रही है उसको डिटेल में उसकी पीएचडी करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। गेटिंग द पॉइंट? तो ध्यान से पढ़ा करो, ऐसा मत करो कि आप ना कि पढ़ते जा रहे हो पढ़ते जा रहे हो पढ़ते जा रहे हो पर उसका कोई आउटपुट निकल नहीं रहा। ठीक है, तो पता क्या होगा, आजकल भी ना मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स मिलते हैं कि सर मैं ना सारा दिन पढ़ता रहता हूँ पढ़ता रहता हूँ, बट शाम को लगता है या रात को लगता है कि मैंने तो आज कुछ आउटपुट ही नहीं निकाला। ये एक्चुअल में वही चीज़ है, वाटर यूज एफिशिएंसी अभी पढ़ा ना, क्या था उसका मतलब? पानी डाले जा रहे हो डाले जा रहे हो डाले जा रहे हो, आउटपुट आ नहीं रहा। आउटपुट कैसे आएगा? जब आप पता होगा कि क्या चीज़ पढ़नी है और क्या चीज़ छोड़नी है। रैंडमली कुछ भी आप ऐसे देखते रहोगे तो कभी आउटपुट निकलेगा ही नहीं। ज़रूरत है कि हाँ भले ही जितना पढ़ो ध्यान से पढ़ो, ये देखो कि क्या वो इंपॉर्टेंट है UPSC के लिए, समझे इस बात को। तो जो भी आपकी स्कीम्स न्यूज़ में आएंगी उनको हम डिटेल में चर्चा करेंगे ही प्रीलिम बूस्टर के अंदर, तो मेक श्योर कि उनको उस तरह से पढ़ो। बट फिर भी एक आइडिया देता हूँ कि सरकार ने अलग अलग स्टेप्स लिए हैं। फॉर एग्जाम्पल प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है, पर ड्रॉप मोर क्रॉप की हम बात करते हैं, कहीं ना कहीं कि ना कि हम वाटर को बचाएं, irrigation की एफिशिएंसी को इंप्रूव करें। अटल भूजल योजना है, ये हमारी ग्राउंड वाटर के लिए है कि ग्राउंड वाटर को हम बेहतर बना पाएँ। माइक्रो irrigation फंड हमने एक डेडिकेटेड फंड बना रखा है ताकि जो भी इस तरह के इश्यूज हैं माइक्रो irrigation के रिगार्डिंग उनको हम टैकल कर पाएँ। हमारी एक डेडिकेटेड मिनिस्ट्री है जल शक्ति मिनिस्ट्री, पहले नहीं होती थी, 2019 में आई थिंक ये मिनिस्ट्री आई है जल शक्ति मिनिस्ट्री, जो कि इसका इसका काम ही यही सारी चीज़ें हैं, ठीक है ना। उसके अलावा माइक्रो irrigation के रिगार्डिंग हमारा national mission of micro irrigation हो गया, national mission for sustainable agriculture हो गया। ये सारे मिशन क्या काम कर रहे हैं? काम यही कर रहे हैं कि भैया जो irrigation के रिगार्डिंग मुद्दे हैं, किसानों तक जो चीज़ नहीं पहुंच पाई है उनको हम पहुंचाएं, उनकी वाटर यूज एफिशिएंसी को इंप्रूव करें और कहीं ना कहीं जो सारे इश्यूज हैं ना irrigation के रिगार्डिंग हम उनको सॉल्व कर पाएँ। ये इनके मुद्दे हमें पता होने चाहिए। ये मेंस का क्वेश्चन आया था, UPSC ने 2021 में पूछा था, तो इसका हमने आंसर डिस्कस थोड़ा कर लिया, एक बेसिक आइडिया डिस्कस कर लिया। उसी तरह से यहाँ पे बात करें ना ड्रिप irrigation की अगर हम बात करें तो यहाँ पे पूछा है उसने क्या कि ड्रिप irrigation के हमें यहाँ पे क्या क्या फ़ायदे हमें यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। देखो फ़ायदे इसके बिल्कुल वीड की रिडक्शन करता है, सॉइल इरोजन के अंदर कमी आती है, ये बात बिल्कुल ठीक है, पर तो इसका आंसर आपका वैसे ही बन गया वन एंड थ्री ओनली, क्योंकि और कोई ऑप्शन है ही नहीं। पर यहाँ पे ना सॉइल सैलिनिटी के रिगार्डिंग ना मैंने आपको बताया था एक कंसर्न आता है ड्रिप irrigation के रिगार्डिंग कि जो सैलिनिटी का इशू है ना वो यहाँ पर बढ़ भी सकता है ड्रिप irrigation के रिगार्डिंग। तो ये एक आपको यहाँ पर इसका नेगेटिव पॉइंट या कुछ चैलेंजेस आपको यहाँ पे पता होना चाहिए, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल हमने देखा ना कैसे क्लॉगिंग हो सकती है उनकी, वो हो गया, कहीं ना कहीं मॉइस्चर के रिगार्डिंग कुछ इश्यूज कई बार इनको देखने को मिलते हैं ड्रिप irrigation के रिगार्डिंग, सैलिनिटी के हैजार्ड्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो ये कुछ कंसर्न्स हैं। तो जो सेकंड वाला स्टेटमेंट था वो आपका हो जाता है गलत, वन एंड थ्री आपके करेक्ट है, तो option number C will be the correct answer. ठीक है दोस्तों, तो ये था irrigation वाला टॉपिक। अब देखो मैं फिर से एक बार रीआइटरेट कर दूं कि अगर आपको, अगर आपने चैप्टर नंबर टेन नहीं देखा जिसके अंदर हमने agriculture के बारे में चर्चा करी थी, तो प्लीज़ प्लीज़ जाके उसको देख लीजिएगा, क्योंकि बेस एक्चुअल में ना इस चैप्टर का वही था। बहुत सारी चीज़ें इस चैप्टर के अंदर मेंशन करी गई हैं, वो हमने ऑलरेडी चैप्टर नंबर टेन में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है ना। अगर आपको लगता है सर ये वाला टॉपिक डिस्कस किया, वो इसलिए क्योंकि हम ऑलरेडी चैप्टर नंबर टेन agriculture के अंदर उस चीज़ को पढ़ के आ चुके हैं, ठीक है ना। तो मेक श्योर कि अगर आपने चैप्टर नंबर टेन नहीं देखा प्लीज़ उसको देख लीजिए। हर साल तीस चालीस नंबर का पेपर इसी चैप्टर से आ रहा है, बाकी पंद्रह नंबर का पेपर पेपर इस चैप्टर से आ गया मेंस के अंदर, तो यहाँ से देखने को मिलता है। तो agriculture अगर आप अच्छा कर लोगे ना, I am sure कि जनरल स्टडीज पेपर थ्री के अंदर ना आप बहुत अच्छे मार्क्स लेकर आओगे। और इनफैक्ट ना मैं आपको हर पर्टिकुलर क्वेश्चन के साथ साथ ना कुछ डेटा, कुछ अच्छे कीवर्ड्स भी देता हूँ, ताकि आपका आंसर बाकियों से थोड़ा अलग लगे। ऐसा ना लगे कि ना आप बहुत ही जनरल आंसर लिख रहे हो। क्वेश्चन ईजी आएंगे जीएस पेपर थ्री के अंदर, बट ईजी आंसर्स को ना कैसे अच्छा लिखना है वो डिटरमिन करेगा कि क्या आपके मार्क्स एवरेज आते हैं या एवरेज से ऊपर आते हैं। तो मेक श्योर कि आप इन लेक्चर्स को अच्छे से देखते रहिए, अपने एंड पे प्रैक्टिस करते रहिए। मैं और भी प्रैक्टिस क्वेश्चंस आने वाले लेक्चर्स के अंदर आपको करवाता रहूँगा। बाकी डेफिनेटली अगर आपने लेक्चर पूरा देखा है तो मुझे बताना कि economy के जो आपको बिल्कुल टफ लगती थी, do you still feel it is tough? आज भी देखो स्टार्टिंग के अंदर हमने ना डिस्कस किया, कुछ टेक्निकल कॉन्सेप्ट्स हमने डिस्कस किए, नेट सोन एरिया हो गया, ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया हो गया, पर उनके मतलब समझ लिए तो अब economy मुश्किल नहीं लगी। तो यही दरअसल में economy है, टेक्निकल है, टफ बिल्कुल भी नहीं है, डरना नहीं है बिल्कुल भी। और चैप्टर्स भी करेंगे एंड I am sure आपको वहां पर भी चीज़ें अच्छे से समझ आती रहेंगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थी आज की डिस्कशन। आई होप आपको आज का लेक्चर बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.